Hello friends, welcome to MRK study. In this video talking about BARC Stipendry training category one, जो कि डिप्लोमा वालों के लिए है, ठीक है, Mechanical इंजीनियरिंग के लिए। चलिए सेट नंबर टू है, ये कौन सा है भाई, चलिए देखिए, ये सेट नंबर टू है, ठीक है। सेट नंबर वन मैं करा चुका हूँ आपको, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन थे। तो इस वीडियो हम टोटली IC ENGINE के क्वेश्चन की बात करेंगे। देखो IC ENGINE से क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो टोटली IC ENGINE से क्वेश्चन की बात करेंगे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं भाई। देखिए सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, आप सभी लोग प्लीज़ चैनल को सभी लोग सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ठीक है। आपको पीडीएफ भी मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ टेलीग्राम पे, आप टेलीग्राम पे पीडीएफ भी देख सकते हैं, ठीक है। फुल डिटेल पीडीएफ मिल जाएगी आपको इसकी। बाकी आप जितनी भी तैयारी है पीएसयू की, iocl, HPCL, ONGC, NPCL सभी की तैयारी कराई जाती है, ठीक है। सभी के क्वेश्चन कराए जाते हैं आपको इंपॉर्टेंट। चलिए तो शुरू करते हैं भाई। लाइक ज़रूर करना चैनल को, वीडियो को लाइक ज़रूर करना, ठीक है सभी लोग। चलिए तो क्वेश्चन नंबर वन है, इसका सभी लोग आंसर बताइए। आपको लाइव चैट चल रहा होगा, ठीक है, उस पर आंसर बताइए कि क्या आंसर होगा। अच्छी बात रहती है। देखो क्वेश्चन नंबर वन क्या है, if an Otto cycle the isentropic process are replaced by isothermal process the cycle will. देखिए ये कह रहा है कि ऑटो साइकिल में, ऑटो साइकिल में अगर आइसेंट्रोपिक प्रोसेस को रिप्लेस कर दिया जाए आइसोथर्मल प्रोसेस से, ठीक है, आइसोथर्मल से, तो साइकिल कौन सा हो जाएगा, ठीक है, ये है, ये पूछा है। तो क्या आंसर रहेगा इसका, Stirling cycle, Ericsson cycle, linear cycle और ब्रेटन साइकिल। तो देखो करेक्ट आंसर हो जाएगा अपना स्टर्लिंग साइकिल, ठीक है, स्टर्लिंग साइकिल हो जाएगा। अब देखिए कैसे हो जाएगा वो मैं आपको क्लियर बताता हूँ, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखते हैं। देखो सबसे पहले देखो ऑटो साइकिल देखना, ठीक है। देखो टाइम लगेगा, वीडियो लंबा हो सकता है मैं, लेकिन टाइम लगेगा मैं, लेकिन अच्छा कंटेंट कराऊंगा आपको, एक ही चीज़ क्लियर होगी, ठीक है। सबसे जल्दी जल्दी देख लेते हैं। तो देखो ऑटो साइकिल में सबसे पहले हम, हम अगर पीवी डायग्राम बनाएं, ठीक है, पीवी और टीएस दोनों बना रहा हूँ मैं, ठीक है, साथ साथ ये टीएस, ठीक है। तो पीवी डायग्राम बना रहे हैं हम, एक मिनट, टाइम थोड़ा लगेगा, कोई दिक्कत नहीं है, मैं लेकिन जल्दी जल्दी सीख जाओगे सारी चीज़ें, ठीक है। ये इस तरीके से हो गया, ठीक है, इस तरीके से हो जाएगा। तो ये आइसेंट्रोपिक होते हैं, ठीक है, सबको पता है आइसेंट्रोपिक, ये भी आइसेंट्रोपिक है, ये कांस्टेंट वॉल्यूम है, ये भी कांस्टेंट वॉल्यूम हो जाएगा, ठीक है, ये कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस। और ये, ये क्यू, क्यू यहाँ पे रिजेक्टेड हो जाएगी, क्यू आर हो जाएगा, यहाँ पे क्यू सप्लाइड हो जाएगी, ठीक है। ऐसे ही ये है, ये क्या है, कांस्टेंट वॉल्यूम, ठीक है, कांस्टेंट वॉल्यूम, तो ये हो जाएगा। अब देखो समझना, ठीक है। तो इसमें ऑटो साइकिल में जो होते हैं भाई, ऑटो साइकिल, ऑटो साइकिल है, ठीक है, तो टू तो होते हैं आइसेंट्रोपिक, और दो होते हैं कांस्टेंट वॉल्यूम, ठीक है। ये चीज़ हो गई यहाँ पे। अब देखो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा आइसेंट्रोपिक, आइसेंट्रोपिक की जगह पे वो क्या कह रहा था क्वेश्चन में कि मैं आइसेंट्रोपिक की जगह पे क्या कर दूँ, आइसोथर्मल कर दूँ, ठीक है। अब देखिए भाई आइसोथर्मल अगर मैं कर रहा हूँ तो स्टर्लिंग साइकिल देखिए, देखिए भाई स्टर्लिंग साइकिल, थोड़ा टाइम लगेगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, डिस्प्ले पे लिख रहा हूँ इसलिए। तो यहाँ पे स्टर्लिंग साइकिल में देखिए मैं यहाँ पे बना रहा हूँ स्टर्लिंग साइकिल, ठीक है, इस तरीके से। तो आइसोथर्मल ये हो गया, आइसोथर्मल, ठीक है, आइसोथर्मल ये भी, ये भी आइसोथर्मल हो जाएगा, ठीक है। तो पीवी डायग्राम में ये, तो यहाँ पे, यहाँ पे होता क्या है कि टू रिवर्सिबल आइसोथर्मल हो जाएगा, आइसोथर्मल, ठीक है, और दो हो जाएंगे भाई कौन से, कांस्टेंट वॉल्यूम, ठीक है। कांस्टेंट वॉल्यूम को क्या बोलते हैं, कांस्टेंट वॉल्यूम को बोलते हैं आइसोकोरिक, ठीक है। तो आपको दिख रहा होगा कि same to same Stirling cycle में, same to same Stirling cycle में यहाँ पे आइसो, जैसे आइसेंट्रोपिक प्रोसेस था, इसमें सीधे सीधे आपने क्या कर दिया, यहाँ पे आइसोथर्मल कर दिया, ठीक है, तो स्टर्लिंग साइकिल बन जाएगा, ठीक है। ये चीज़ें क्लियर हो गई, कोई दिक्कत नहीं है अब, ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगी। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं अभी। दूसरा क्वेश्चन देखिए, for same compression ratio the efficiency of dual combustion cycle is. तो सेम कंप्रेशन रेशियो मैंने कल ही आपको बताया था कि सेम कंप्रेशन रेशियो की अगर बात करें तो यहाँ पे कह रहा है कि dual combustion cycle is less than, पहला देखिए less than diesel cycle efficiency, less than diesel cycle and greater than Otto cycle efficiency, less than Otto cycle and greater than diesel cycle efficiency and greater than Otto cycle efficiency. Correct answer, correct answer क्या हो जाएगा भाई? तो यहाँ पे देखो, देख हो जाएगा less than Otto cycle and greater than diesel cycle efficiency, तीसरा हो जाएगा। तो देखो सेम कंप्रेशन रेशियो की बात करूँ मैं, same compression ratio, compression ratio, तो efficiency of Otto is greater than efficiency of dual is greater than efficiency of diesel, ठीक है, ये होता है। तो क्वेश्चन में देखिए क्या आंसर क्या है, लेस देन ऑटो साइकिल, मतलब डुअल साइकिल की जो एफिशिएंसी है वो ग्रेटर देन है किससे, डीजल साइकिल से, और ऑटो साइकिल की एफिशिएंसी सबसे ज़्यादा है। तो ये बात रहेगी सेम कंप्रेशन रेशियो पे, ठीक है, सेम कंप्रेशन रेशियो पे बात रहेगी। अगर डिफरेंट कंप्रेशन रेशियो हो जाए तो, डिफरेंट कंप्रेशन रेशियो हो जाए तो क्या करेंगे, ठीक है। कंप्रेशन रेशियो का मतलब जानते हो ना, मैं अभी बताऊंगा सारी चीज़ें, ठीक है, यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि पीडीएफ मिलेगी इसकी। Different compression ratio, compression ratio, ठीक है। डिफरेंट कंप्रेशन रेशियो अगर बात करें तो देखो यहाँ पे इफिशियंसी ऑफ क्या हो जाएगी भाई बताइए, डीजल, ठीक है, डीजल आएगा सबसे पहले, T I S E L, diesel and greater than efficiency of dual, dual cycle, ठीक है, एंड एफिशिएंसी ऑफ ऑटो। तो अगर ऐसे क्वेश्चन पूछा जाए कि डिफरेंट कंप्रेशन रेशियो है, अलग अलग डिफरेंट कंप्रेशन रेशियो, तो इस केस में डीजल साइकिल की इफिशियंसी होती है वो सबसे ज़्यादा होती है, आपको दिख रहा होगा, ये इक्वेशन आपको याद करनी है, और ऑटो साइकिल की सबसे कम होती है। और यहाँ पे अगर सेम कंप्रेशन रेशियो रख दिया जाए तो ये हो जाएगी, ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ पे कंप्रेशन रेशियो सी आर होता है, वो कंप्रेशन रेशियो मैं आपको बता चुका हूँ, V C plus V S upon V C होता है, मतलब वी एस है स्वेप्ट वॉल्यूम है, वी एस क्लियरेंस वॉल्यूम है, ठीक है। तो ये तो हो गया कंप्रेशन रेशियो, तो अलग अलग होता है सबके लिए। चलिए ये क्वेश्चन करके बताइए आप सभी लोग, अच्छा क्वेश्चन है काफ़ी। और यहाँ पे कुछ और बता दें तुमको, देखिए आपको बता दें, देखो इफिशियंसी और एयर स्टैंडर्ड एफिशिएंसी की बात करूँ ऑटो साइकिल की, तो वन माइनस और सिंपली बात करूँ तो Q rejected upon Q S होता है, ठीक है, ये होती है एफिशिएंसी, ये हो गई। एंड एयर स्टैंडर्ड एफिशिएंसी की बात करूँ तो एयर स्टैंडर्ड एफिशिएंसी होती है one minus one upon R की पावर गामा माइनस वन, ठीक है, ये एफिशिएंसी होती है। चलिए तो क्वेश्चन देखिए भाई, क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, एक car has four stroke in line diesel engine, एक कार है four stroke whose compression ratio twenty ratio one, ठीक है, कंप्रेशन रेशियो कितना दे रखा है twenty ratio one and expansion ratio ten ratio one, what is the cut off ratio. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, ठीक है, सभी लोग करिए इसको, जल्दी से आंसर बताइए, बताइए भाई क्या आंसर रहेगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, देखो सबसे पहले हम डेटा रखेंगे, ठीक है, ये यहाँ पे देखो डेटा रखेंगे, यहाँ पे ये ऑप्शन देखो, ये वाले काट दो आप, ये वाले ऐसे करके। तो डेटा देखो क्या है, सबसे पहले कंप्रेशन रेशियो, हम सी आर से कंप्रेशन रेशियो कर ले रहे हैं, ठीक है, सी आर कंप्रेशन रेशियो है वो ट्वेंटी रेशियो वन है, ठीक है। एंड एक्सपांशन रेशियो मतलब मैं क्या करूँगा आर ई, ठीक है, ये एक्सपांशन रेशियो हो जाएगा, ये हो जाएगा टेन रेशियो वन, ठीक है। कट ऑफ रेशियो मतलब आर सी, ये कट ऑफ रेशियो आपको पूछा है, ठीक है, ये चीज़ हो गई। अब यहाँ पे देखिए, बताइए भाई, अगर किसी को अगर पता है तो कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए सभी के सब, और लाइक ज़रूर करना, ठीक है। बहुत मेहनत से बनाता हूँ वही पीडीएफ, ये सारी चीज़ें टाइप करना पड़ता है मुझे अकेले। तो देखिए यहाँ पे एक इक्वेशन होती है, मैं आपको बता दूँ, कंप्रेशन रेशियो सी आर होता है, वो होता है cut off ratio into expansion ratio, ठीक है। ये cut off ratio C, C से cut off ratio R E है, वो एक्सपांशन रेशियो है, और सी आर है कंप्रेशन रेशियो, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा क्या है आपको, यहाँ पे देखो कट ऑफ रेशियो, ठीक है। तो मैं यहाँ से कट ऑफ रेशियो का वैल्यू अगर निकाल लूँ यहाँ से, तो क्या हो जाएगा अपना compression ratio upon expansion ratio, ठीक है। अब सी आर देखो कितना है, सी आर है हमारा ट्वेंटी रेशियो वन, तो मैं क्या करूँगा इक्कीस बटे वन कर दूंगा, एन बट्टे में आर ई, मतलब आर ई कितना है अपना दस रेशियो वन, तो इन टू क्या करूँगा वन रेशियो टेन। इतना तो समझ गए होंगे, मैं बट्टे में करूँगा तो मल्टीप्लाई में उधर हो जाएगा, ठीक है। इससे मैं अगर, इससे अगर मैं काटूंगा इसको तो दस दूनी बीस, ट्वेंटी पॉइंट बीस पॉइंट कितना आ जाएगा अपना बताइए, वन आ जाएगा ना, टू पॉइंट वन, तो टू पॉइंट वन आंसर आ जाएगा, ठीक है, जो कि आंसर है आपका दूसरा, ठीक है, टू पॉइंट वन आंसर है। समझ में आ गया होगा। बस आपको ये जो इक्वेशन है वो आपको तैयार करनी है, compression ratio is equal to cut off ratio into expansion ratio, ठीक है। बड़ा वीडियो बन सकता है, मैं पहले बता रहा हूँ, क्योंकि यह चीज़ें डिफाइन करने हैं अच्छे से। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, which one of the following will not promote knock in S I engine. मतलब कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा एस I engine में नॉकिंग को बढ़ावा नहीं देगा। कौन सा नहीं देगा भाई? Low self ignition temperature of fuel, low ignition speed, advance advance ignition limiting, timing, lower compression ratio. तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा भाई इसका? लो कंप्रेशन रेशियो, ठीक है, लो कंप्रेशन रेशियो, तो चारवां आंसर हो जाएगा उसका लो कंप्रेशन रेशियो। अब देखिए यहाँ पे हम बात करें कंप्रेशन रेशियो की, ठीक है। देखिए कंप्रेशन रेशियो की मैंने मैंने बात करी, देखो मैं अगर यहाँ पे पिस्टन सिलेंडर अगर अरेंजमेंट बना दूँ यहाँ पे, ठीक है, इस तरीके से पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट, ठीक है, तो आपको सभी को पता है कि मैं यहाँ तक अगर मेरी यहाँ तक अगर हाइट है, यहाँ तक, यहाँ पे इस वाली पोजीशन को बोलूँगा मैं B D C, B D C bottom dead centre, यहाँ पे बोलूँगा T D C, T D C, ठीक है। इन T D C, T D C और बी डी सी के जो बीच की दूरी होगी वही होगी वी एस, स्वेप्ट वॉल्यूम, ठीक है।
Distance covered by T D C and B D C, ये चीज़ क्लियर होगी। यहाँ तक की जो बाकी डिस्टेंस बची है ये वाली, ये होगी वी सी, ठीक है। यहाँ पे वाल्व लगे होते हैं दोनों, पता होगा आपको, ठीक है, ये चीज़ होगी। तो मैं कंप्रेशन रेशियो अगर यहाँ पे अगर बात करूँ तो कंप्रेशन रेशियो का फॉर्मूला होता है total volume upon clearance volume. तो टोटल वॉल्यूम कौन सा होता है? टोटल वॉल्यूम होता है V S plus V C, ठीक है, अपॉन वी सी। तो ये हो जाएगा अपना कंप्रेशन रेशियो। अब compression ratio C R of compression ratio of petrol, ठीक है, कितना होता है? सिक्स टू टेन, याद रखना सिक्स टू टेन होता है। कंप्रेशन रेशियो ऑफ डीजल ये कितना होता है? पंद्रह से पच्चीस, ठीक है। Compression ratio of dual dual engine, ठीक है, ये होता है बारह से सोलह के बीच में। देखिए कभी कभार कंप्रेशन रेशियो डीजल का दे रखा है आपको, ऐसे देगा सत्रह से लेकर बाईस, तो वो भी आंसर सही रहता है, ठीक है। मतलब थोड़ा सा ये ध्यान रखो, पंद्रह से पच्चीस या पंद्रह से चौबीस भी दे रहा है कोई ऑप्शन तो वो भी ठीक है, ठीक है। सोलह से बाईस दे रखा है वो भी ठीक है। इस तरीके से आप ध्यान रखोगे इन चीज़ों को, थोड़ा सा समझदार बनो कि हमें आंसर मतलब किस तरीके से लगाना है उसमें, ठीक है। एक्यूरेट, अब देखो सिक्स टू टेन नहीं दे रखा है, उसने दे दिया सेवन टू टेन, तो सेवन टू टेन आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से होता है। बाकी चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए भाई, क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, the float of carburettor controls. तो फ्लोट जो होता है वो कार्बोरेटर ऑफ कंट्रोल मतलब किसको कंट्रोल करता है? करेक्ट आंसर बताइए कोई, बताइए भाई। क्वेश्चन नंबर फाइव का जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा बताइए। तो देखिए जब हमारा कार्बोरेट कार्बोरेटर वाला जो फंक्शन होता है उसमें जो फ्लोट होता है, फ्लोट मतलब क्या हुआ भाई, फ्लोट फ्लोट क्या करता है, जैसे मान लो कि ये आपने देखा होगा अरेंजमेंट आपने, जैसे ये फ्यूल भरा हुआ है इसके अंदर, तो इसे फ्लोट का तैरता है, तो वो क्या बताता है, ये क्या है फ्लोट, ये क्या है फ्लोट है, ठीक है। यहाँ से इस तरीके से वेंचुरीमीटर लगा होता है, इस तरीके से इसमें इस तरीके से लगा होता है, आपने देखा होगा, ठीक है। यहाँ पे वाल्व लगे होते हैं इस तरीके से, तो यहाँ पे फ्यूल जा रहा है इस तरीके से, देखा होगा आपने सभी ने कार्बोरेटर का फंक्शन। कार्बोरेटर का होता है, carburettor is a device for atomizing and vaporizing the air and fuel mixing, ठीक है। क्या करता है ये, एयर एंड फ्यूल को मिक्सिंग करता है कार्बोरेटर, ठीक है। ये चीज़ें हो गई। अब यहाँ पे क्या है कि फ्लोट क्या करता है भाई, ये चेक करता है आपका क्या लेवल ऑफ फ्यूल, मतलब फ्यूल का जो लेवल है वो कितना है हमारा टंकी के अंदर, ठीक है। ये आपका फ्लोट, फ्लोट जो होता है वो आपको पता करता है, समझ में आ गया, टू नो अबाउट कि लेवल ऑफ फ्यूल। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
Question number six, what happen if petrol is used in diesel engine. बहुत ही काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन भाई, सभी लोगों को पता होना चाहिए ये कि अगर मैं पेट्रोल इंजन में, मतलब पेट्रोल इज यूज, पेट्रोल अगर डीजल इंजन में मिला दूँ तो क्या होगा, बताइए। करेक्ट आंसर बताइए। Black smoke will have produce and low vapour, low power will be produce and high knocking will occur and the engine will not run. बताइए भाई क्या आंसर रहेगा। तो करेक्ट आंसर भाई क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर देखो हाई नॉकिंग होगी, ठीक है। मैं आपको बस क्लियर चीज़ें करूँगा अभी जस्ट, ठीक है। देखो तीसरा आंसर इसका हो जाएगा हाई नॉकिंग। अब क्यों होगी देखो, थोड़ा समझ लो चीज़ों को, मैं एक एक चीज़ समझा रहा हूँ आपको। यहाँ पे आपका क्या है, ये मैं बना दे रहा हूँ इस तरीके से, क्या डीजल इंजन, ठीक है, डीजल इंजन। इसमें मैं क्या कर रहा हूँ भाई, इसमें मैं क्या कर रहा हूँ, ये है तुम्हारा पेट्रोल। एक बार चीज़ समझ में आ जाएंगी ना, ये इस तरीके से तुम इसमें डाल रहे हो, ठीक है, डीजल इंजन में। तो रिजल्ट क्या होगा भाई, रिजल्ट क्या होगा, high knocking, high knocking, high knocking करेगा, मतलब इंजन में आवाज़ होगी बहुत तेज़ी से। अब क्यों होगी, क्योंकि डीजल इंजन का जो कंप्रेशन रेशियो होता है, सी आर होता है, वो पंद्रह से पच्चीस होता है, क्योंकि इसको डिज़ाइन किया गया है पंद्रह से पच्चीस के कंप्रेशन पे, ठीक है। और पेट्रोल को जो डिज़ाइन करा गया है वो इसका होता है सिक्स टू टेन, ठीक है। चीज़ें समझ में आई। लेकिन अगर हम जैसे डिज़ाइन कराया गया डीजल इंजन को पंद्रह से पच्चीस के एक कंप्रेस पे, ठीक है, लेकिन इसको हम क्या कर रहे हैं, इसको हम सिक्स टू टेन वाली चीज़ों को में डाल रहे हैं। कुल मिला के पेट्रोल इंजन का जो कंप्रेशन रेशियो होता है ये पतला होता है, ठीक है। तो मान लो कि इसकी, इसको हम सिक्स टू टेन वाले कंप्रेशन रेशियो में, में यूज़ कर रहे हैं मान लो डीजल इंजन में, तो ये क्या करेगा, आसानी से कंप्रेस हो जाएगा, ठीक है। इसका आसानी से कंप्रेस हो जाएगा तो, तो क्या होगा, नॉकिंग आवाज़ होगी बहुत तेज़ी से, ठीक है। तो ये ध्यान रखना आप। अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट मैं आपको क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, मैं पेट्रोल इंजन बना रहा हूँ, पेट्रोल इंजन, ठीक है। कट्टी बना दो वही एक, मान लो इस तरीके से, ये डीजल है, ठीक है, ये इसमें मैं डाल रहा हूँ भाई, तो क्या होगा, रिजल्ट नॉट रन. ये सब याद कर लो भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वही बात है, डीजल इंजन का कंप्रेशन रेशियो कितना होता है, पंद्रह से पच्चीस, कंप्रेशन रेशियो, ठीक है। इसका पेट्रोल इंजन का होता है कितना, सिक्स टू टेन। तो डिज़ाइन करा गया है पेट्रोल को, पेट्रोल को कितने पे, सिक्स टू टेन पे, लेकिन ये जाम हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे जो डीजल, अगर डीजल डीजल अगर डालोगे पेट्रोल इंजन में तो चिपक जाएगा, एक तरीके का जाम हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ होंगी, चलेगा नहीं कुल मिला के, न का थोड़ा चलेगा मतलब वो बंद हो जाएगा एकदम से, चिपक जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना हमेशा। चलिए तो क्वेश्चन नंबर हम सात देखते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये न्यूमेरिकल है, ठीक है। करते हैं इसको। देखिए, the brake thermal efficiency of an engine is forty percent, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लेवल बढ़ रहे हैं थोड़ा थोड़ा। If the calorific value of the fuel use forty eight thousand kilojoule per kilogram and it produce twenty four kilogram braking power, then the fuel consumption is kilogram per hour, ठीक है। ये है। सबसे पहले क्या करते हैं अभी, सबसे पहले हम यहाँ पे डेटा लिखते हैं, ठीक है। सबसे पहले डेटा लिखेंगे तो बीपी आपको दे रखा है कितना, ब्रेकिंग पावर जो दे रखी है वो कितनी दे रखी है बताइए, चौबीस किलोजूल पर सेकेंड, ठीक है। कितना दे रखा है, चौबीस किलोवाट है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद देखिए इफिशियंसी ऑफ, यहाँ पे थर्मल इफिशियंसी आपको दे रखी है कितनी, चालीस परसेंट, तो ये कितनी हो जाएगी आप सॉल्व करोगे तो ज़ीरो पॉइंट फोर, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हुई। देखो डेटा जो दे रखा है वो देखो, ठीक है। और सी वी आपको दे रखा है कैलोरिफिक वैल्यू, वो कितनी दे रखी है, वो दे रखी है आपको अड़तालीस हज़ार किलोजूल पर किलोग्राम, ठीक है। ये डेटा मैंने इसलिए लिखा कि आपको पता चल जाए कि है क्या। और उसके बाद आपको पूछ रहा है एम एफ, मतलब फ्यूल कंजप्शन पूछ रहा है, मतलब इसको आप एम एफ पूछ रहा है आपको, एम एफ फ्यूल कंजप्शन, ठीक है। तो फॉर्मूला देखो क्या होता है भाई, जब इफिशियंसी हम निकालेंगे कौन सी, ठीक है, थर्मल इफिशियंसी आप निकालोगे तो BP braking power upon M F fuel consumption जो यही होता है एंड सी वी. तो आप यहाँ से करो इसको, ठीक है। क्या कर रहा हूँ मैं, देखिए क्या करेंगे भाई। अब देखो थर्मल इफिशियंसी जो है वो क्वेश्चन में आपको दे रखी है, कितनी दे रखी है भाई, देखो ये दे रखी है फोर्टी परसेंट, मतलब जीरो पॉइंट फोर रखूँगा मैं तो जीरो पॉइंट फोर रख दिया, ठीक है, जीरो पॉइंट फोर रख दिया। अब इसके बाद मैं क्या करूँगा, बीपी हमारा कितना है, बीपी देखो, बीपी हमारा कितना है चौबीस, ठीक है, ये देखो चौबीस दे रखा है तो मैंने ट्वेंटी फोर रखा। एम एफ हमको निकालना है, एंड टू सी वी हमारा फोर्टी एट है, फोर्टी एट थाउजेंड, ठीक है। काटो भाई, देखो पॉइंट से पॉइंट हटाओ, दस जीरो बढ़ाओ, चार छः के चौबीस, छः बार कटाइए, और यहाँ पे ये जीरो से जीरो काट दो एक, और छः से सिक्स से ये कटेगा आठ बार, आठ सौ हो जाएगा, ठीक है। तो कितना आ जाएगा भाई अपना एम एफ जब निकालोगे आप, एम एफ निकालोगे तो one upon eight hundred, one upon eight hundred, ठीक है, ये आ जाएगा तुम्हारा किसमें, ठीक है, ये आ जाएगा। और इसमें क्या करोगे तुम, जैसे एम एफ आपने निकाला है, ठीक है, एम एफ कितना निकाला है, वन अपॉइंट एट हंड्रेड निकाला है, इसमें छत्तीस सौ का गुणा करोगे, छत्तीस सौ का, छत्तीस सौ का क्यों करा कि kilo joule, kilo joule kilogram per hour में निकाल रहे हैं हम, ठीक है। उसने बोला है किलोग्राम पर आवर में निकालना है, तो किलोग्राम पर आवर के लिए छत्तीस सौ गुणा किया, तो देखो जीरो से दो, जीरो से दो जीरो काटा, और ये कितना आ जाएगा अपना, आठ से काटो ये इसको, आठ तीन आठ चौक बत्तीस, फोर पॉइंट फाइव, ठीक है, किलोग्राम पर आवर ये आ जाएगा। तो फोर पॉइंट फाइव कहाँ है भाई, तीसरा आंसर है। समझ में आ गया होगा आपको, फॉर्मूला पता होना चाहिए। बड़ा वीडियो बनना है भाई, चलो जल्दी जल्दी देखते हैं अब, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, the efficiency of the Otto cycle the Brayton cycle for the given same compression process. मतलब अगर सेम कंप्रेशन प्रोसेस पे आपको दे रहा है, कौन सी इफिशियंसी भाई, ऑटो साइकिल की और ब्रेटन साइकिल की, तो क्या होगा भाई, यहाँ पे सेम हो जाएगा, ठीक है, सेम हो जाएगा। ऑटो साइकिल के बारे में बता चुका हूँ मैं यहाँ पे। यहाँ पे हम बात करेंगे किसकी, ब्रेटन साइकिल की। तो ब्रेटन साइकिल जो होता है भाई, ब्रेटन साइकिल का हम बना ले रहे हैं टी एस डायग्राम, ठीक है, इस तरीके से, इस तरीके से होता है, ठीक है। तो यहाँ पे प्रेशर कांस्टेंट होता है, यहाँ पे प्रेशर कांस्टेंट होगा, ठीक है, और यहाँ पे इस तरीके से बनता है ये वन टू थ्री फोर। यहाँ पे कौन कौन से प्रोसेस होते हैं भाई ब्रेटन साइकिल में, two reversible adiabatic, two reversible adiabatic, ठीक है, और टू कांस्टेंट प्रेशर, ठीक है, ये होते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अभी क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, the crank radius of single cylinder IC engine sixty M M and the diameter of the cylinder is eighty M M, the swept volume of the cylinder in centimetre. भाई करिए इसको, एक सिलेंडर की IC ENGINE की क्रैंक त्रिज्या साठ एम एम है और सिलेंडर का व्यास एटी एम एम है, सिलेंडर का घुमा हुआ आयतन कितना होगा बताइए भाई। करिए भाई सभी लोग करिए इसको, कैसे करेंगे इसको देखिए। आर बराबर कितना हमारा दे रखा है, रेडियस दे रखी है, वो कितनी दे रखी है, साठ एम, साठ, ठीक है। तो पिस्टन स्ट्रोक, पिस्टन कितना, पिस्टन स्ट्रोक कितना है, साठ एम एम, पिस्टन यहाँ लिख दे रहा हूँ, पिस्टन स्ट्रोक, यहाँ पे देखो क्या लिखा है, डायमीटर तो हो गया इतना, और यहाँ पे और पिस्टन स्ट्रोक की बात करी जाए तो देखिए कौन सा है। देखिए पिस्टन का स्ट्रोक की बात करिए तो पिस्टन ऊपर से नीचे जाएगा तो 60 गुणा हम क्या करेंगे, 2 का गुणा करेंगे तो 120 आ जाएगा ये पिस्टन स्ट्रोक, ठीक है, ध्यान रखना। पिस्टन का स्ट्रोक है वो 60 गुणा 2 हो जाएगा, 120 एम एम आ जाएगा, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना, ये चीज़ हो जाएगी। अब यहाँ पे देखो डाया ऑफ सिलेंडर कितना देखा है, डाया ऑफ सिलेंडर वो कितना दे रखा है, अस्सी, ठीक है, 80 दे रखा है। तो यहाँ पे स्वेप्ट वॉल्यूम निकालना है। स्वेप्ट वॉल्यूम देखो कितना होता है, देखो इस केस में स्वेप्ट वॉल्यूम होता है pi by four D square into L. ध्यान रखना स्वेप्ट वॉल्यूम का फॉर्मूला अगर पूछा जाए तो pi by four D square into L होता है, ठीक है जी। लेंथ ऑफ स्ट्रोक होता है, एल क्या होती है, length of stroke, D diameter होता है बोर का। तो यहाँ पे हम करेंगे पाई बाई फोर, डी कितना है भाई? अस्सी, तो अस्सी का स्क्वायर करेंगे, एल कितना हो गया? एक सौ बीस, क्योंकि एल हमने ली है लंबाई स्वेप्ट वॉल्यूम में, और ऊपर से नीचे स्ट्रोक लगाएगा एक तो सीधे एक उसका मल्टीप्लाई दो में हो जाएगा, ठीक है, ये चीज़ हो गई। तो यहाँ पे करिए भाई पाई बाई फोर, और ये कितना हो जाएगा? चौंसठ सौ इंटू एक सौ बीस, ये हो जाएगा ना। तो चार से काटो भाई, चार से सिक्स कितना आ जाएगा, चार एक चार, छः चौबीस, सोलह सौ हो जाएगा यहाँ पे। तो करिए, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, V S is equal to छः सौ तीन दस की घात तीन इंटू दस की घात तीन माइनस तीन सेंटीमीटर क्यूब में, ठीक है। तो करेक्ट आंसर ये इससे कट जाएगा माइनस से, तो छः सौ तीन आंसर आ जाएगा सेंटीमीटर क्यूब में, तो छः सौ तीन इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस देखिए, piston ring usually made of, piston ring किसकी बनी होती है, carbon steel, aluminium steel, cast iron and phosphorus bronze. बताइए भाई, बताइए। Piston ring cast, cast iron की बनी होती है, ठीक है, cast iron, piston ring cast iron. मैं एक मिनट साफ कर दूं क्योंकि आपको देना है पीडीएफ, तो कास्ट आयरन की, ठीक है। अब आपको बताना है जैसे, जैसे आपको सिलेंडर होता है, ठीक है, सिलेंडर, ये तो पिस्टन हो गया, पिस्टन रिंग, पिस्टन के ऊपर पिस्टन रिंग लगी होती है, ये सिलेंडर होता है, उसका मटेरियल क्या है, ठीक है, ये सिलेंडर का मटेरियल क्या है भाई, सिलेंडर किसका बना होता है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बता, बताना है अभी जस्ट। बताइए भाई, सब लोगों को बताना है कि सिलेंडर किसका बना होता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखेंगे ग्यारह, which of the following sequence is true for same compression ratio and added heat. तो सेम कंप्रेशन रेशियो मैं आपको बता चुका हूँ भाई सभी लोगों को कि आंसर क्या हो जाएगा, डीजल, ठीक है। और ये मोटो लिखा हुआ है, देखो इफिशिएंसी ऑफ ऑटो and efficiency of diesel वो dual and efficiency of diesel. तो ऑटो साइकिल की, डीजल की साइकिल की इफिशियंसी होगी वो कम होगी, ऑटो की ज़्यादा होगी, ठीक है, ऑटो है ये, तो बी आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, इसमें हो क्या गया है, इसमें थोड़ी मिस्टेक हो गई है, थोड़ा ये देखो टाइपिंग में मिस्टेक हो गई है। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह, the instrument use check the state of charge of battery. तो कोई भी ऐसा इंस्ट्रूमेंट कौन सा है जिसमें check the state of bat charge of battery, मतलब बैटरी को बताता हो, तो क्या आंसर रहेगा भाई, हाइड्रोमीटर, ठीक है, हाइड्रोमीटर रहेगा इसका करेक्ट आंसर। और हाइग्रोमीटर होता है ह्यूमिडिटी को, H U M I D I T Y, humidity check करता है। एनोमीटर क्या होता है भाई, velocity of air, velocity of air, ठीक है, एयर की वेलोसिटी ये चेक करता है। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, for four cylinder engine the firing order of advances of torque, मतलब फायरिंग ऑर्डर आपको बताना है कौन सी क्रम में होता है, बताइए भाई। फोर स्ट्रोक इंजन में करेक्ट आंसर बताइए कौन सा होगा, one three one three four two, one three four two, D answer हो जाएगा, ठीक है, one three four two. Six cylinder engine में कौन सा हो जाएगा, सिक्स सिलेंडर इंजन में, सिक्स सिलेंडर, सिक्स सिलेंडर में कौन सा सीक्वेंस होता है भाई, वन होता है, फिर फाइव होता है, फिर थ्री होता है, फिर सिक्स टू फोर, ठीक है, ये सिक्स सिलेंडर इंजन का है। तो फायरिंग ऑर्डर का मतलब हो गया सिलेंडर जब चलता है हमारा फोर स्ट्रोक, तो सबसे पहले कंप्रेशन मतलब पावर स्ट्रोक कौन सा सिलेंडर बनाता है सबसे पहले, ठीक है, शुरुआत पहले लोगों को पता नहीं होगा ना इसलिए। चलिए तो देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह हो गया। देखिए मैं आपको एक बात बता दूं सभी लोगों को, ध्यान से सुनना, थोड़ा सा मैं समय लेना चाह रहा हूँ, बस एक मिनट आपका, ठीक है। जो भी लोग वीडियो देख रहे हैं सबसे पहले तो सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, वीडियो को लाइक ज़रूर करना। और एक बहुत बड़ी बात है जॉब की, जॉब अपडेट की, जॉब अपडेट देखिए डिप्लोमा वालों के लिए, डिप्लोमा वालों के लिए क्या है भाई, देखिए कि आपने डिप्लोमा कर रखा होगा, कुछ लोग क्या कर रहे हैं कि तैयारी करने की सोच रहे होंगे, और कुछ लोग क्या कर क्या सोच रहे होंगे कि मेरे पास पैसे नहीं हैं तो मैं जॉब कर लूँ, ठीक है, ये चीज़ें होती हैं, मतलब मैं आपकी बात बता रहा हूँ, ठीक है, बहुत सारी बातें हैं ऐसी। तो देखो करना क्या है आपको, एक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, एक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक गूगल फॉर्म होगा, कौन सा फॉर्म है, गूगल फॉर्म। उस गूगल फॉर्म को क्या करना है, तुमको भर देना है, ठीक है। बस आपकी रिगार्डिंग आपके पास एक कॉल आएगी, ठीक है, उससे आप उनको बता सकते हो, mrk study करके फॉर्म खुलेगा वो, ठीक है, उनको मतलब हमारी फैकल्टी है, ठीक है, तो उस पर आप बता सकते हो उनको कि हमें ये दिक्कत है और हमें जॉब चाहिए, तो हम जॉब कैसे फाइंड कर सकते हैं। देखो होता क्या है, Private कंपनियाँ बहुत सारी आती हैं, बहुत सारे लोगों को पता भी नहीं चलता है कि Private कंपनियाँ कहाँ कहाँ आती हैं, तो हम इसमें सजेशन करेंगे, आपकी हेल्प करेंगे, ठीक है। इसका हमें कोई चार्ज तो नहीं चाहिए, मतलब लेकिन बस आपका क्या करना है, आप गूगल फॉर्म को उसको भर दीजिएगा जितने आपको मिल रहा है, ठीक है। ध्यान से एक बार देख लेना उसको, कमेंट उसमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके पहले ही लिंक दे रखा होगा गूगल फॉर्म का, ठीक है। चलिए ये थोड़ा सा अपडेट था, मैंने आपको बता दिया। चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह देखेंगे, बारह सौ C C, twelve hundred C C four cylinder engine है, तो इसका मतलब क्या है, मीन्स क्या होता है अभी, swept volume of each cylinder three hundred. इसका मतलब क्या होगा, स्वेप्ट वॉल्यूम, जैसे बारह सौ, बारह सौ क्या है भाई, बारह सौ सी सी है, बारह सौ सी सी फोर सिलेंडर, तो क्या करना है, बारह सौ में आपका चार का डिवाइड कर दो, तो थ्री हंड्रेड ईच सिलेंडर हो जाएगा सीसी का, ठीक है। चलिए क्यूबिक कैपेसिटी होता है, चलिए इसका आंसर होता नहीं है, जैसे 150 सीसी ऐसे लिखा होता है तो उसका क्यूबिक कैपेसिटी मतलब इसका मतलब ये बताता है कि आपका ये इसकी एक सिलेंडर की कैपेसिटी बता रहा है 300, ठीक है। ये चीज़ हो गई। जैसे अब जैसे मान लो कि बाइक पे लिखा है 150, तो 150 सीसी टू स्ट्रोक के लिए होता है, तो टू का डिवाइड कर दो उसमें, तो ईच एक सिलेंडर का आपका निकल जाएगा उसमें, ठीक है। टू स्ट्रोक इंजन मतलब टू स्ट्रोक इंजन होता है, मतलब हमें टू स्ट्रोक होते हैं। ये फोर सिलेंडर इंजन बता रहा है, फोर सिलेंडर इंजन के लिए कौन सा बता रहा है भाई, फोर सिलेंडर इंजन के लिए, ठीक है। तो इस तरीके से निकालते हैं। टू टू सिलेंडर के लिए क्या करेंगे, तो दो का भाग दे देंगे, तो एक सिलेंडर की कैपेसिटी निकल आएगी, इस तरीके से होता है। चलिए पंद्रह देखिए, what is the other name of diesel cycle. तो डीजल साइकिल का अदर नेम क्या होता है भाई, कांस्टेंट प्रेशर होता है, कांस्टेंट टेम्परेचर। डीजल साइकिल का देखो कांस्टेंट प्रेशर होता है, ठीक है, कांस्टेंट प्रेशर साइकिल होता है। तो डीजल साइकिल भाई क्या क्या हम बना दें, ठीक है, यहाँ सही रहेगा। कैसे बनता है भाई, इस तरीके से, फिर इस तरीके से, फिर इस तरीके से, फिर ठीक है। तो वन कांस्टेंट होता है, वन कांस्टेंट वॉल्यूम होता है, एंड वन कांस्टेंट क्या होता है, प्रेशर होता है, एंड टू होते हैं रिवर्सिबल आइडियाबेटिक, ठीक है। ये चीज़ें हो गई। तो ये प्रेशर वाला हो, ये वॉल्यूम वाला हो गया, ये प्रेशर वाला हो गया, ये आइडियाबेटिक हो गया, ठीक है, ये चीज़ हो गई। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, in a IC engine has swept volume twenty and clearance volume five, find the compression ratio and what is the cycle name. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। कैसे इंपॉर्टेंट है देखो, मैं ये बताऊँ, ये क्वेश्चन मैंने खुद बनाया है आपके लिए। अब कैसे बनेगा देखो, दिमाग लगाओ। IC ENGINE आपको स्वेप्ट वॉल्यूम दे रखा है, देखो देखो भाई एक मिनट रुकना, स्वेप्ट वॉल्यूम यहाँ पे वी एस, वी एस कितना दे रखा है 20, ठीक है, एंड क्लियरेंस वॉल्यूम कितना दे रखा है वी सी आपको दे रखा है 5, ठीक है। फाइंड द कंप्रेशन रेशियो, तो कंप्रेशन रेशियो आपको बताना है, ठीक है। अब कंप्रेशन रेशियो होता है क्या है, कंप्रेशन रेशियो होता है टोटल वॉल्यूम, मतलब टोटल वॉल्यूम कितना V C plus V S upon V C होता है। तो V C plus V S कितना हो जाएगा हमारा, ये दोनों मिला के कितना हो जाएगा 25, ठीक है, वो 30, एक मिनट रुकना, यहाँ पे क्या है, हम्म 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 यहाँ पे 30 कर लो भाई, ठीक है, यहाँ पे यहाँ पे 25 कर लो, एक मिनट रुकना, यहाँ पे टाइपिंग में थोड़ी मिस्टेक हो गई है, यहाँ पे 25 करना, ठीक है, तब थोड़ा सही निकलेगा आंसर। यहाँ पे 25 कर लेना, ठीक है, 25 हो गया, तो 25 है तो यहाँ पे हम कितना हो जाएगा, यहाँ पे 25 है, ठीक है, ये 25 है, एक मिनट सही कर लूँ, थोड़ा मैंने लिख नहीं पाया था दोबारा, ये हमारा यहाँ पे हो गया 25, ठीक है, तो दोनों मिला के कितना हो जाएगा 25 और प्लस पाँच बट्टे पाँच, तो कितना हो जाएगा तीस बटे पाँच, और पाँच से ये काटो तो छः, तो छः आ गया हमारा, ठीक है, तो छः तो आ गया। अब छः देखो क्या है, और इसमें क्या पूछ रहा है कि ये सबसे लास्ट में क्या है, what is the cycle name, तो साइकिल कौन सा बनेगा भाई, छः अगर आया है तो six to ten Otto cycle होता है, तो सिक्स आपका ये हो जाएगा आंसर, सिक्स ऑटो साइकिल, ठीक है, समझ में आ गया, क्योंकि compression ratio six to ten होता है किसका, ऑटो साइकिल के केस में। चलिए अगर यही निकलता मान लो, इसमें निकलता मान लो अठारह, तो डीजल साइकिल हो जाता। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, air standard efficiency of an Otto cycle having compression ratio four and the adiabatic exponent of one point five will be, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, देखिए करिए। तो यहाँ पे हमारा कंप्रेशन रेशियो कितना है, सी आर आपको दे रखा है कितना चार, ठीक है, और आइडियाबेटिक इंडेक्स कितना दे रखा है वन पॉइंट फाइव, ठीक है, और क्या बता रहा है air standard efficiency, efficiency air तो कितनी होती है one minus one upon R की पावर गामा माइनस वन होती है, यही होती है ना, तो बस वैल्यू रखनी है आपको, गामा की वैल्यू कितनी है वन पॉइंट फाइव, ठीक है, तो efficiency one minus one upon R की पावर आर कितना है चार, वन पॉइंट फाइव, चार की पावर कितना होगा वन पॉइंट फाइव माइनस वन, ठीक है, यही हो जाएगा। तो वन माइनस चार की पावर कितना हो जाएगा, ज़ीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। और यहाँ पे पॉइंट अगर यहाँ से अगर हटाओगे तो यहाँ पे दस हो जाएगा और पाँच एकन पाँच दूनी दस, ये हो जाएगा। तो कितना हो जाएगा भाई, यहाँ पे यहाँ कर ले रहे हैं वन माइनस वन अपॉन दो की पावर दो करोगे तो चार हो जाएगा, into one upon two करोगे, ठीक है। दो से दो काट दो तो हमारा फाइनली कितना बचेगा, one minus one upon two, तो कितना हो जाएगा दो एक, एक बटे दो हो जाएगा। गुणा हम यहाँ पे करेंगे सौ का, सौ का गुणा करेंगे इफिशियंसी में, दो से काटो तो हमारा जो आंसर आ जाएगा वो पचास परसेंट आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से इस तरीके से समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। तो पचास परसेंट यहाँ पे इफिशियंसी हमारी निकल आएगी। चलिए अब देखिए इसका आंसर आप सभी लोग बताएंगे, ठीक। क्वेश्चन नंबर अठारह का सेम टू सेम ऐसा ही है, मैं आपको थोड़ा सा हिंट दे दूंगा। In an engine working on Otto cycle air fuel mixture is compressed from 400 cc to 100 cc, ठीक है, 100 सीसी दे रहा है। If gamma 1.5 calculate the thermal efficiency of cycle, मतलब इफिशियंसी आपको निकालनी है, एयर स्टैंडर्ड इफिशियंसी निकालनी है, और क्या होती है one minus one upon R की पावर गामा माइनस वन, ठीक है। अब यहाँ पे देखो कंप्रेशन रेशियो कैसे निकालोगे, सी आर, तो कंप्रेशन रेशियो कैसे हो जाएगा भाई, चार सौ बट्टीस सौ कर दोगे आप तो कंप्रेशन रेशियो आ जाएगा चार, ठीक है। अब तो निकाल लोगे, ठीक है। और गामा की वैल्यू कितनी दे रखी है, गामा की वैल्यू दे रखी है वन पॉइंट फाइव, गामा की वैल्यू वन पॉइंट फाइव। अब आपको इफिशियंसी इसकी बतानी है, कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है, ठीक है। सॉल्व करके बताइए कितना आंसर निकलेगा, ए बी सी डी जो भी आंसर निकलेगा बताना ज़रूर, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखिए, the efficiency of diesel cycle with decrease in cut off ratio. Diesel cycle की इफिशियंसी भाई कह रहा है, तो डीजल साइकिल की इफिशियंसी कह रहा है कि efficiency of diesel cycle with decrease, अगर डिक्रीज कर रहे हैं डीजल साइकिल की इफिशियंसी तो क्या होगा कट ऑफ रेशियो पे, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा भाई बताइए, इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है, increase, cut off ratio increase हो जाएगा। अब देखिए डीजल साइकिल की इफिशियंसी होती है, डीजल यहाँ पे लिख नहीं पाएगा, ठीक है, यहाँ पे लिख नहीं पाएगा, मैं यहाँ लिख देता हूँ दूसरे पेज पे। तो efficiency, efficiency of diesel, diesel cycle की इफिशियंसी होती है one minus one upon R की पावर गामा माइनस वन, ठीक है, ब्रैकेट में लिखोगे रो माइनस वन, ये ब्रैकेट बंद, नीचे लिखोगे रो माइनस वन ब्रैकेट बंद, यहाँ पे पावर चढ़ाओगे गया गामा की और यहाँ पे भी गामा, ठीक है। यहाँ पे एक एक चीज़ बता दूँ मैं, गामा यहाँ पे है वो एडियाबेटिक इंडेक्स है, आर है कंप्रेशन रेशियो है, और रो है वो कट ऑफ रेशियो है। अब देखो ध्यान से, हम यहाँ पे अगर इस केस में अगर गामा और आर अगर बढ़ाते हैं, ठीक है, तो इफिशियंसी यहाँ पे बढ़ती है, ठीक है, समझ में आया। और अगर हम कट ऑफ रेशियो यहाँ पे हम बढ़ा रहे हैं तो इफ़िशियंसी डीजल इंजन की वो क्या होती है, घटती है। समझ में आया। अगर हम जैसे जैसे लोड बढ़ाते हैं, जैसे इंजन पे अगर लोड बढ़ रहा है, लोड बढ़ता है तो फ्यूल की सप्लाई होती है, फ्यूल सप्लाई वो क्या होती है, वो भी बढ़ती है, ठीक है। और यहाँ पे कट ऑफ रेशियो होता है वो भी बढ़ता है, ठीक है। तो इफ़िशियंसी जो होती है, इफ़िशियंसी वो क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये डेटा, ध्यान रखना, ठीक है। चलिए आगे देखिए क्वेश्चन नंबर बीस देखिए भाई, the charge suck in cylinder suction stroke of diesel engine. तो डीजल इंजन में जो चार्ज होता है सक्शन स्ट्रोक में, ठीक है, सभी को पता है सक्शन होता है, कंप्रेशन होता है, पावर स्ट्रोक बनते हैं, चार स्ट्रोक होते हैं वैसे, ठीक है। तो ये चीज़ बतानी, सक्शन स्ट्रोक में डीजल इंजन में क्या शक किया जाता है, diesel only, diesel air, diesel plus air and diesel plus air lubrication. तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन, ठीक है। ओनली एयर शक करता है, ठीक है। पेट्रोल इंजन में क्या करता है अभी, पेट्रोल में एयर प्लस पेट्रोल, ठीक है, ये चीज़। बाकी देखो भाई क्या करना है सभी लोगों को, देखो बीस क्वेश्चन मैंने आपको करा दिए हैं, इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी पीडीएफ। बाकी सभी लोगों को चैनल को सभी लोगों को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है, ठीक है। और टेलीग्राम पे आपको सर्च, जैसे टेलीग्राम के ग्रुप पे अगर नहीं जा पा रहे हो, जैसे mrk study सर्च करोगे तो आपको ये वाला लोगो आपको मिल जाएगा वहाँ पे, ठीक है, लोगो मिल जाएगा। बाकी टेलीग्राम ग्रुप पे आप पीडीएफ में जाके भी इसको क्लिक करोगे तो आप सीधे टेलीग्राम पे पहुँच जाओगे, ठीक है। वीडियो में नहीं, आपको पीडीएफ मिलेगी उसमें, और डायरेक्ट वैसे सर्च कर सकते हो, टेलीग्राम पे सर्च का ऑप्शन होता है, mrk study सर्च करोगे तो आपको मिल जाएगा। पाँच हज़ार से लोग ज़्यादा हैं। अब पीडीएफ में कोई दिक्कत नहीं हो रही, पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ डेली टू डेली, ठीक है। किसी भी वीडियो की पीडीएफ अगर नहीं मिल रही है तो मुझे मुझे सीधे आप मैसेज कर सकते हो। मैसेज का देखो नंबर बता दे रहा हूँ मैं आपको सीधे सीधे, नंबर मेरा है, कॉल मत करना बस, ठीक है, कॉल मत करना, नब्बे पैंतालीस सत्तर अट्ठावन इक्यानवे, ठीक है। ये मेरा मोबाइल नंबर है, मोबाइल नंबर और व्हाट्सअप, व्हाट्सअप, ठीक है। व्हाट्सअप की स्पेलिंग गलत हो गई है, सही से लिख दें। ओनली व्हाट्सअप करना है, कोई भी बात है तो पूछ लेना, बाकी ज़्यादा परेशान मत करना। और कॉल भी अगर करनी है, इंपॉर्टेंट कॉल करनी है कोई भी, ठीक है, रिगार्डिंग टू कुछ भी हो, और तो वो करनी है आपको छः बजे के बाद, ठीक है। ये नंबर है, ये वन है लास्ट में। चलिए तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं भाई। सभी लोग चैनल को सभी लोग सब्सक्राइब जरूर करके जाना भाई, बहुत मेहनत लगती है, बहुत गर्मी में वीडियो बनाता हूँ, कोई भी यहाँ पे सोर्स नहीं है इस तरीके का, जैसे मान लो कि एसी वीसी तो नहीं है कि एसी एसी वीसी चल रही हो, ठीक है। बाकी कोशिश करता हूँ आप सभी लोगों के लिए, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग एग्ज़ाम निकालें, नौकरी लगे सभी लोगों की।